Hello guys, welcome back to the Stock with Deep by ChetiLal Financial Services. अगर चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आपको आने वाली नोटिफिकेशंस के बारे में भी यहाँ पे पता लगता रहेगा। तो दोस्तों यहाँ पे अगर कल की गिरावट की बात कर लेते हैं nifty की, तो देखिए nifty में जो कल गिरावट हुई थी वो लगभग 0.38% के आसपास हुई थी, यानी कि लास्ट टाइम जाते जाते ही गिरावट बनी थी। और उससे पहले देखिए nifty ने जो 400 का जो एक लेवल है सोलह चार सौ का, वो भी टच करने की कोशिश की थी, लेकिन वहाँ सस्टेन नहीं कर पाई। क्योंकि देखिए स्टील सेक्टर की अगर बात करते हैं तो स्टील सेक्टर के अंदर ज़बरदस्त गिरावट हमें यहाँ पे देखने को मिली थी। और मार्केट के कुछ लीडर्स हैं जैसे Reliance इंडस्ट्रीज़, तो वहाँ पे भी हमें लगातार जो है गिरावट यहाँ पे देखने को मिल रही है। अगर बात करते हैं आज की dow jones, तो देखिए आज की अगर हम बात करते हैं तो आज भी गिरावट के संकेत हमें यहाँ से आते हुए क्लियर दिख चुके हैं। अगर डाउ जोन्स इंडस्ट्रियल एवरेज की बात करते हैं तो ले देखिए यहाँ पे भी एक गिरावट यहाँ पे देखने को मिली है लगभग 0.26% की और 84 पॉइंट्स के साथ। तो देखिए ये सीधा सीधा एक संकेत यहाँ पे हमें मिल रहा है कि देखिए आज मार्केट के अंदर एक गिरावट संभावित है और गिरावट भी देखिए इसी परसेंटेज के अमाउंट में हो सकती है, यानी कि अगर मैं बात करूं तो आधा परसेंट के आसपास मार्केट गिर सकती है। और अगर यहाँ पे हम डाउ फ्यूचर्स की बात करते हैं तो यहाँ पे दोस्तों सारे इंडिकेशन, सारे जो ग्लोबल मार्केट के इंडिसी इंडाइसेस हैं वो आपके सामने खुल चुके हैं। अगर dow jones की बात करते हैं तो देखिए dow jones का बता दिया है। एस एंड पी की बात करते हैं तो यहाँ पे थोड़ी सी पॉजिटिव क्लोजिंग हमें होते हुए दिखी है। nasdaq फ्यूचर्स के अंदर भी यहाँ पर थोड़ी सी पॉजिटिव क्लोजिंग होते हुए दिखी है। लेकिन देखिए मेन जो मार्केट डिपेंड करती है, हमारी मार्केट डिपेंड करती है ना dow jones के ऊपर। अगर dow jones के अंदर गिरावट है तो देखिए मार्केट के अंदर गिरावट संभावित है। बाकी अदर कंपनीज के यहाँ पे देखते हैं तो देखिए सब के अंदर लगभग किसी के अंदर गिरावट है, किसी के अंदर पॉजिटिवनेस है। तो देखिए यहाँ पर अगर मैं आज की बात कर लेता हूँ तो आज nifty के अंदर भी एक हो सकता है कि आपको यहाँ पे थोड़ा सा वॉलेटिलिटी के साथ मार्केट ओपन होते हुए देख सकती है। तो देखिए यहाँ पे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल पहले भी बताया हुआ है वो है दोस्तों सोलह हज़ार रुपये, इसके नीचे बिल्कुल भी नहीं जा सकती मार्केट। और देखिए बार बार ये चीज़ें बोल जा रही है कि भाई मार्केट के अंदर एक रिसेशन आ चुका है। और बात करते हैं बैंक ऑफ इंग्लैंड की, तो देखिए उन्होंने भी बताया कि देखिए मार्केट यहाँ से भी नीचे जा सकती है, लेकिन देखिए ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर आप शेयर मार्केट के अंदर काम करते हैं तो देखिए इस तरह की जो चीज़ें वो होती रहती है मार्केट के अंदर, और इतने बुरे हालात भी नहीं हुए। चाहे हम रशिया यूक्रेनिया के युद्ध को ले लें, चाहे यूएसए के जो फेड रेट फेड रेट है उनको उठा के देख ले, तो देखिए वहाँ से कोई इतने बुरे नेगेटिव संकेत हमें यहाँ पे आते हुए नहीं दिखाई दिए, जिससे हम कह सकते हैं कि भाई जो मार्केट है यहाँ पे चौदह हज़ार रुपये जा सकती है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। सोलह हज़ार का बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल्स है, तो यहाँ पे यहाँ तक मार्केट जाती है तो आपको ऐड ऑन करना है। अगर मान के चलो ये भी लेवल टूटता है तब उसके बाद फिर आगे की जो रणनीति है वो यहाँ पर देखनी होगी।
यहाँ पे दोस्तों जब मार्केट नीचे जाते हैं तो कुछ मौके भी होते हैं, यानी कि बहुत सारे ऐसे शेयर होते हैं जहाँ पे आपको उनके अंदर धीरे धीरे शिफ्ट करके बाइंग करनी चाहिए। तो जिसमें से पहला शेयर आ जाता है यहाँ पे के पी I T technologies, बहुत ज़बरदस्त कंपनी। अगर हम इसके वन ईयर के रिटर्न भी देख लेते हैं तो वन ईयर में बहुत शानदार ऑलमोस्ट आपका जो पैसा है ना दो गुना, यहाँ पे अगर हम लोअर टू हायर देखते हैं तो दो गुना इस कंपनी ने आपका पैसा किया है। तो देखिए इसमें अभी यहाँ पे एक पाँच सौ रुपये की बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स के पास में ये जो है काम कर रहा है। अगर मान के चलो ये सपोर्ट भी टूटती है तो यहाँ पे जो दूसरा टारगेट बनेगा वो बनेगा चार सौ पचास रुपये का। तो देखिए जैसे जैसे ये नीचे जाता है, अगर मान के चलो यहाँ पे भी ऐड करने का मौका मिलता है तो इस शेयर को यहाँ पे आप ऐड करके चल सकते हैं। दूसरा शेयर यहाँ पे आता है दोस्तों टाटा पावर, बहुत ज़बरदस्त कंपनी है। देखिए अगर इसके भी एक साल के रिटर्न की अगर हम यहाँ पे बात कर लेते हैं, ऑलमोस्ट आपका हायर टू लेवर की बात करते हैं तो देखिए पैसा यहाँ पे कई गुना हुआ है इस शेयर के अंदर भी। देखिए यहाँ पे मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ, इसमें जो रिटर्न मिले हैं ऑलमोस्ट आपका डबल हुए, दो गुना एक साल के अंदर पैसा हुआ है। तो देखिए यहाँ भी आप बाय करके चल सकते हैं। देखिए बहुत अच्छे खासे लेवल्स पे अभी फ़िलहाल ये मिल रहा है दो सौ इक्कीस रुपये का बहुत ज़बरदस्त लेवल है। अगर मान के चलो दो सौ रुपये तक भी जाता है, देखिए दो सौ दस रुपये का बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है इस शेयर के अंदर। अगर दो सौ दस रुपये के आसपास भी जाता है तो सिप करके ऐड करते रहिए, क्योंकि देखिए पावर की अगर हम कंजप्शन की बात करते हैं तो इंडिया के अंदर जो पावर की कंजप्शन है वो बहुत तेज़ी से बढ़ चुकी है। ऐसे में देखिए टाटा पावर हुआ, अदानी पावर हुआ और या जितने भी पावर Stocks हैं सबके अंदर एक मूवमेंट हमें देखने को मिला है। और बात करते हैं इनके रिजल्ट्स की तो देखिए रिजल्ट्स भी बहुत ज़बरदस्त हमें यहाँ पे आते हुए दिखाई दिए, क्योंकि जो डिमांड है ना पावर की वो लगातार यहाँ पे बढ़ती हुई दिखाई दे रही है हमें। तीसरा जो शेयर निकल के आता है वो दोस्तों दुनिया इंडिया की सबसे दिग्गज कंपनी रिलायंस इंडस्ट्रीज। तो देखिए इसको भी धीरे धीरे एक्यूमुलेट किया जा सकता है बिल्कुल करंट लेवल से। अगर हम इसके पिछले वन मंथ की बात कर लेते हैं तो देखिए अट्ठाईस सौ एक रुपये का जो एक लेवल था, अट्ठाईस सौ उन्नीस सौ, अट्ठाईस सौ, अट्ठाईस सौ उन्नीस रुपये से, अट्ठाईस सौ उन्नीस रुपये से जो है हमने इसके अंदर प्रॉफिट बुकिंग देखी और फिलहाल अभी ये जो है चौबीस सौ इकसठ रुपीज़ के आसपास आ चुका है। यानी कि अगर मान के चलो चौबीस सौ रुपये भी जाता है तो धीरे धीरे इस शेयर को भी एक्यूमुलेट किया जा सकता है। फाइनेंशियली बहुत ही स्ट्रॉन्ग शेयर है, जो अभी नंबर पोस्ट किए हैं उसके अंदर कंपनी का रेवेन्यू हमें बढ़ता हुआ दिखाई दिया, नेट इनकम, डाइल्यूटेड ईपीएस, जबकि नेट प्रॉफिट मार्जिन्स के अंदर जरा सा हमें प्रेशर आता हुआ दिखाई दिया। अदरवाइज देखिए कंपनी बहुत ही स्ट्रॉन्ग है और कंपनी फंडामेंटली भी और टेक्निकली भी बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, यहाँ पे इन्वेस्ट करके चला जा सकता है इसके अंदर। चौथी यहाँ पे जो कंपनी निकल के आती है दोस्तों वो आती है एस आर एफ लिमिटेड। देखिए इंडिया के अंदर जो केमिकल की जो कंजप्शन है, चाहे वो इंडस्ट्रियल केमिकल है, चाहे फूड से रिलेटेड केमिकल है, चाहे वो मेडिकल से रिलेटेड केमिकल्स हैं। तो देखिए उनकी जो कंजप्शन है लगातार इंडिया के अंदर बढ़ती हुई जा रही है। तो ऐसे में जितने भी केमिकल Stocks हैं, अगर हम पिछले कुछ टाइम का डाटा उठा के देखते हैं तो बहुत ज़बरदस्त, बहुत शानदार रिटर्न सबके सब केमिकल Stocks ने दिए हैं। ऑलमोस्ट देखिए हज़ार पॉइंट्स ये शेयर चला है यहाँ से, यानी आपका पैसा है जो डबल हुआ है इसके अंदर। तो देखिए इन पे बिल्कुल नज़र रखी जा सकती है, क्योंकि देखिए अभी जो एक मार्केट के अंदर जो वॉलेटिलिटी चल रही है तो वहाँ पे इन शेयर्स के सभी शेयर्स के अंदर ऐड करने का यहाँ पे मौका है। अगर हम फाइनेंशियली बात करते हैं तो फाइनेंशियली भी बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंपनी हमें ये दिखती है। और अगर हम बात करते हैं प्राइसेस की तो देखिए अभी इक्कीस सौ रुपये के आसपास ये शेयर मूव कर रहा है। इसमें भी अगर हम बात करते हैं लोअर साइड, अगर एक यहाँ पर सपोर्ट मान के चलते हैं तो दो हज़ार रुपये की बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। तो इस सपोर्ट को समझ करके इसके अंदर बाइंग की जा सकती है। और अगर आप सिप करके भी ऐड करना चाहते हैं तो देखिए सिप करके भी ऐड कर सकते हैं। तो ये चार Stocks थे, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल्स पे अभी ट्रेड कर रहे हैं। और देखिए मार्केट की बात करते हैं तो मार्केट थोड़ा सा आज भी वॉलेटाइल आपको यहाँ पे देखने को मिल सकती है, लेकिन ये जो वॉलेटिलिटी है दोस्तों यहाँ पे आपको ऐड करना है। ये मौका जो मार्केट के अंदर मिलता है वो बार-बार नहीं मिलता, ये बार-बार, अ, कई बार वीडियोस के अंदर बताया गया है। तो इन चीज़ों को आप ध्यान रखें और जहाँ पे भी अपॉर्चुनिटी मिले वहाँ पे धीरे-धीरे शिफ्ट करके ऐड करते रहें।